हेलो friends, आज के इस video में हम अधिनायक तंत्र यानी कि dictatorship को अच्छे से समझने जा रहे हैं, तो प्लीज़ video के एंड तक बने रहें। friends, देश में जब नॉर्मल परिस्थितियाँ होती हैं, जैसे कि लोकतंत्र वगैरह कायम रहता है, तब देश की शक्ति मेनली दो हिस्सों में वर्गीकृत होती है। मतलब लोकतंत्र जब कायम रहता है तब देश की शक्ति दो भागों में बटी रहती है। एक शक्ति होती है समाज के पास और दूसरी शक्ति होती है देश के शासन के पास यानी कि सरकार के पास। और कई बार समाज अपनी शक्ति के बल पर शासन को भी चुनौती दे देता है, लेकिन अधिनायक तंत्र में सारी की सारी शक्ति शासन के पास यानी कि सरकार के पास होती है या उन लोगों के पास होती है जिनके हाथों में सत्ता होती है, और समाज के पास कोई भी शक्ति नहीं होती कि वो शासन को चुनौती दे सके। नागरिकों के पास कोई भी अधिकार नहीं रह जाते हैं अधिनायक तंत्र के अंतर्गत। friends, अधिनायक तंत्र एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें संपूर्ण सत्ता अधिनायक के हाथों में रहती है। मतलब देश की सारी की सारी शक्ति एक अधिनायक यानी कि तानाशाह के पास होती है। जैसे कि अगर हम आज के टाइम पर एक उदाहरण देखें तो इसका सबसे अच्छा उदाहरण है नॉर्थ कोरिया। वहाँ पर सारी की सारी शक्ति वहाँ के तानाशाह किम जोंग के हाथों में है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि वहाँ पर dictatorship पाई जाती है। इसके अलावा अधिनायक तंत्र का एक अन्य उदाहरण हमें जर्मनी से मिलता है। जब 1933 के बाद जर्मनी में हिटलर का शासन स्थापित हुआ तो वो जल्द ही वहाँ का तानाशाह बन गया और पूरी की पूरी व्यवस्था, पूरी की पूरी शक्ति हिटलर के हाथों में आ गई और वह इतिहास का एक बहुत बड़ा डिक्टेटर बन गया। friends, अगर हम आगे बात करें तो मूलतः अधिनायक प्राचीन रोम के ऐसे दंडाधीश होते थे जिन्हें अस्थायी आपातकाल के दौरान असीम शक्तियां प्रदान कर दी जाती थीं। मतलब अगर हम इसका इतिहास देखें अधिनायक का, तो प्राचीन रोम में अधिनायक एक ऐसे दंडाधीश यानी कि मैजिस्ट्रेट होते थे जिन्हें इमरजेंसी के दौरान एक अनलिमिटेड पावर दी जाती थी ताकि वो शांति व्यवस्था स्थापित कर सकें। आधुनिक संदर्भ में अगर हम देखें तो अधिनायक एक ऐसा व्यक्ति होता है जो किसी देश में साधारणतः संकट के समय शांति, व्यवस्था और सुरक्षा स्थापित करने का बीड़ा उठाता है और पूरे शासन पर अपना सुदृढ़ अधिकार स्थापित कर लेता है। तो friends, अगर हम आज के टाइम पर देखें तो अधिनायक या डिक्टेटर वो व्यक्ति होता है जो संकट के समय यानी कि इमरजेंसी के समय देश की शांति और व्यवस्था को बनाए रखने का जिम्मा उठाता है। जैसे कि कई बार कई देश की सेनाएं अपने देश की सरकार को ख़त्म करके खुद ही शासन करने लगती हैं। वो इस आधार पर शासन करती हैं कि देश की शांति, व्यवस्था या सुरक्षा खतरे में है। या कई बार देश का राष्ट्रपति आदेश में आपातकाल की घोषणा कर देता है जिसके तहत सारी की सारी शक्ति एक व्यक्ति के अंतर्गत आ जाती है।
और वो आपातकाल की घोषणा इसलिए करता है ताकि किसी संकट से उभरा जा सके। बट अगर हम नॉर्थ कोरिया तथा चीन जैसे देशों की बात करें तो वहाँ एक लंबे समय से अधिनायक तंत्र पाया जाता रहा है। वहाँ समाज के पास कोई भी शक्ति नहीं है, वहाँ का जो नेता है, वहाँ पे जो सत्ता है, उसी के पास सारी की सारी शक्ति होती है। तो friends, उम्मीद करता हूँ कि आपको अधिनायक तंत्र का शब्द अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो प्लीज़ अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।